आज हम लोग क्लास एट जीके पढ़ेंगे हिस्टरी से वेन ड़स दी इंडोनेशियन सेटलमेंट इन दी मलाय पेनिंसुला तुक प्लेस मलाय प्रायदीब में इंडोनेशियन सेटलमेंट कब हुआ था 2200 BC में वेन ड़स दी इंडोनेशियन सेटलमेंट इन दी मलाय पेनिंसुला तुक प्लेस मलाय प्रायदीब में इंडोनेशियन सेटलमेंट कब हुआ था 2200 BC में वेन दी कमांडर रोबर्ट पीरी डिस्कवर नॉर्थ पोल कमांडर रोबर्ट पीरी ने उतरी धुरूप की खोज कब किया था जर्मनी ने फ्रांस पर कब आक्रमन किया? 1940 में. During World War II, जर्मनी ने फ्रांस पर कब हमला किया? 1940 में. The trident-shaped symbol of Buddhism does not represent Nirvan. Don I, whom I was written by Gulvadhan Begum. Don I, Himayu, Masur किताब को Gulvadhan Begum ने लिखा था. When was Shakespeare born? Shakespeare का जन कब हुआ था? 1564 AD में. Don I, Humayu किताब को Gulvadhan Begum के द्वारा लिखा गया था. Shakespeare का जन 1564 AD में हुआ था. The term Nirgrant is associated with gens. Nirgrant सब्दिया जैन धर्म के लोगों से संबंधित है. The term Nirgrant is associated with genage. Nirgrant term या जैन धर्म के लोगों से संबंधित है. Under Aquard, the Mir Bakshi was required to look after military affairs. Aquard के सासन काल के दरान, Mir Bakshi का काम सेनिक मामलो को देखना होता था. Under Aquard, the Mir Bakshi was required to look after military affairs. Aquard के सासन काल के दरान, Mir Bakshi का काम सेनिक मामलो को देखना था. The system of competitive examination for civil service was accepted in principle in the year 1853. अंग्रेजों के समय में, civil service परतियोगिता परिच्छा की सुरुवात किया गया था. 1853 में, the system of competitive examination for civil service was accepted in principle in the year 1853. अंग्रेजों के समय, civil service परतियोगिता परिच्छा की सुरुवात किया गया था. 1853 में, उस्ताद मनसूर वाजेब हेमस पेंटर इंदी रिजन ओफ जहांगीर. उस्ताद मनसूर जहांगीर के समय में, मसूर चित्रकार था. लिए बेदाज कन्टेन, ओल दी तुरूथुवाज इंटरुथ्वाज इंटर्प्रिटेट बाई स्वामी दयानंद. बेद के हिन्दू धर्म का मुलाधार बेद को माना जाता है, इस बेवस्था को स्वामी दयानंद ने बतलाया था. इसके आधार पर ही हिंदु धर्म को माना जा सकता है स्वामी दयानंद ने इसे बतलाया था वेन वाज स्लेबरी एवालिस्ट इन ब्रिटेन ब्रिटेन में गुलामी पर्था कभ खत्म हुई थी 1833 में वेन वाज स्लेबरी एवालिस्ट इन ब्रिटेन गुलामी पर्था ब्रिटेन में कभ खत्म हुआ था 1833 में वाज दी रोमन गवर्नर एंड प्रिंस्पल अजैसिन इन दी मुडर ओफ जुलियस सीजर जुलियस सीजर को मारने में किस रोमन गवर्नर का हाथ था मारकस जुनियस बिरुटस, who was the रोमन गवर्नर एंड प्रिंस्पल अजैसिन इन दी मुडर ओफ जुलियस सीजर जुलियस सीजर को मारने में किस रोमन गवर्नर का हाथ था मारकस जुनियस बिरुटस, who was the last ruler of the मुगल डाइनेस्टी मुगल बन्स का अंतिम सासक कौन था? बहादूर साह जपर who was the last ruler of मुगल डाइनेस्टी मुगल बन्स का अंतिम सासक कौन था? बहादूर साह जपर the term ब्रम्हादे occurs for the first time in pre-gupta inscriptions ब्रम्हादे term का पहली बार परियोग गुप्त सामराज के पुर्व के सिला लेखों में मिलता है the term ब्रम्हादे occurs for the first time in pre-gupta inscriptions ब्रम्हादे term का परियोग गुप्त सामराज के पहले के सिला लेखों में मिलता है तुलका पियाम is associated with the second sangam period तुलका पियाम तर्म या दूसरे sangam यूग के समय का सब्द है तुलका पियाम is associated with the second sangam period तुलका पियाम तर्म या दूसरे sangam यूग से समबंधित है पुलकेसीन सेकेंड वाज दी most famous ruler of चालुक्याज पिलकेसीन दूदिये चालुक्यों का सबसे मसूर सासक था Between whom was first China war found, किसके समय में पहला चिन यूद किसके सार्थ हुआ था, चिन और ब्रिटेन में Between whom was first China war found, चिन का पहली बार यूद किस देश से रुआ, चिन और ब्रिटेन में The Battle of Palasi was found in 1757, 1757 में Palasi का यूद लड़ा गया था, The Battle of Palasi was found in 1757, Palasi का यूद 1757 में लड़ा गया था, In which year of first world war, Germany declared war on Russia and France, पहले बिसुजुद में किस बर्स में, जर्मनी ने रूस और फ्रांस के विरुद यूद गोशित कर दिया, 1914 में, in which year of first world war, Germany declared war on Russia and France, पहले बिसुजुद के दोरान, जर्मनी ने किस बर्स रुस और फ्रांस के साथ यूद गोशित कर दिया, 1914 में, what is Bethlehem associated with Bethlehem का संबंध किस से है, Jesus Christ से, इसा मसी से, what is Bethlehem associated with Bethlehem का संबंध किस से है, Jesus Christ या इसा मसी से, we can know about early Vedic period from the Rig Ved, पुर्ग बैदिक यूग के बारे में हम Rig Ved के माध्यम से जानते हैं, We can know about early Vedic period from the Rig Ved, Rig Ved के द्वारा हम पुर्ग बैदिक यूग के बारे में जानते हैं, The process of revival of learning that swept across Europe in 15th and 16th centuries, is called Renaissance, Europe में पंद्रहमी और सोलहमी सताब्दी में बाधिक यूग की शुरुवात हुई, जिसे रिनेसेंस या पुनर जागरन कहा जाता है, The process of revival of learning that swept across Europe in 15th and 16th centuries is called, एरोप में पंद्रहमी और सोलहमी सताब्दी में बाधिक यूग की शुरुवात हुई, जिसे रिनेसेंस या पुनर जागरन कहा जाता है, When the terrorists crashed two planes into New York World Trade Center, New York के World Trade Center पर आतंकवादियों ने कब हमला किया था, 11 September 2001 को, When the terrorists crashed two planes into New York's World Trade Center, New York के 20 ब्यापाड केंद्र पर आतंकवादियों ने कब हमला किया था, 11 September 2001 को, Thanks.